नमस्कार दोस्तों मैं उपस थी थूँ पुना आप सभी की सहायता के लिए एक नई और शधी लेकर के एक नया नुश्खा लेकर के दोस्तों प्याज के टुकड़े को मोजे में रखकर सोने के फायदे जी हाँ दोस्तों प्याज के टुकड़े को मोजे में रखकर सोने के फा वायyoo को शुद्ध करते हैं पर यह पाफी कम ही लोग जानते हैं कि जब इन्हें शरीर पर लगाया जाता है तो यह शरीर में किटारों और जिवानों का भी नाश करते हैं मोजे में प्याज रखकर सोने से अंगों को भी स्वस्थ रखा जा सकता है यह बात मेडिकली भी कही गई है कि प्याज में मौजूद फासफोरिक एसीड खून की धमनियों में घुस कर खून को शुद्ध बनाते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि हमारे पाउं काफी शक्ति शाली है और इनकी आपके शरीर में अंतरिक अंगों तक सीधे पहुँच होती है पैरों के नीचे सीधे अलग अलग तंतरिका अंत लगभग 700 होती हैं जो कि शरीर के विभिन अंगों से जुड़ी होती हैं ये शरीर के भीतर एक शक्ति शाली बिजली के सरकित की तरह से काम करते हैं लेकिन ये अक्सर जूते चपल पहनने की वजह से निश्क्रिय हो जाते हैं तभी सलाह दी जाती है कि हम सभी को कुछ घंटों के लिए नंगे पैर टहलना चाहिए दोस्तों प्याज को मोजे में रखने के लिए एक जैविक प्याज लें जिससे कि वह पेश्टिश साइड और अन्य केमिकल से मुक्त हो फिर इसकी दो सलाइस काट कर दोनों मोजों में रख कर सो जाईए प्याज की सलाइस पाउं को पूरी तरह से छूनी चाहिए दोस्तों अब आईए जानते हैं प्याज के टुकड़े मुझे में रख कर सोने से कैसे फाइदा होता है और क्या क्या फाइदे होते हैं प्याज में एंटी बैक्टिरियल और एंटी वाइरल गुण होते हैं जो शरीर पर रगणने से बिमारियों और रोगों के जिवानों को नाश करते हैं प्याज त्वचा में मौजूद फास्फोरिक एसीड को सोख लेता है तो खून को शुद्ध करने में मदद मिलती है जब आप सोते हैं तब यह तेज गंध वाली प्याज का टुकड़ा कमरे में हवा को शुद्ध रखने में मदद करेगा इससे पैरों की गंध दूर होगी प्याज के टुकड़े पैरों के बीच रखने से पेट का संक्रमर दूर होता है तथा किड़नी की समस्या भी दूर होते हैं दोस्तों जिहां अगर आप प्याज के टुकड़े को पैरों के बीच रखकर सोते हैं दोस्तों तो पेट का संक्रमर खतम हो जाएगा तथा किड़नी की समस्या भी ठीक हो जाएगी छोटी आत एवं मुत्राश्य की समस्या से निजात पाने के लिए भी ये बहुत हैं लापकारी और शद्धी है दोस्तों अगर आपको अपने पैरों के स्मेल खतम करने है दोस्तों तो प्याज के टुकडों को काटी यानि कि टुकडे टुकडे बनाईए और उसे अपने मोजे में रख करके यानि कि मोजे में डाल करके और आराम से सो जाएए दोस्तों आपके पैरों के स्मेल खतम हो जाएगी अगर आपको बुखार हो तो प्याज काट कर मोजे में रखें जरूर फायदा मिलेगा दोस्तों क्योंकि आप जानते हैं जैसे लोहा लोहे को काटता है उसी प्रकार से प्याज में भी तिव्रगंध होता है दोस्तों और पैरों में भी कई लोगों के मुझे पहनने से तिव्रह्स्मैल आती है यानि कि गंध आती है जिस से छुटकारा पाने का सबसे बेशट उपाया है आप प्याज रखकर के मोजे में रात को सो जाएए आपके पैरों के स्मेल खतम होने लगेगी दोस्तों गायब होने लगेगी तो इस प्रकार से आज के हमारी और शदी रही दोस्तों प्याज को काट कर मोजे में रखने के लाब या प्याज को मोजे में रखकर सोने के लाव अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे एक और नई और शदी ले करके एक और नया टोपिक ले करके तब तक के लिए धन्यवाद